मैंने जितनी भी LGBTQ कम्युनिटी के ऊपर दो तीन मूवीज आई हुई हैं वो देखी हैं, तो उनमें देखकर कहीं से भी ये नहीं लगता है कि वहां पर कोई सीरियस इशू उठाया जा रहा है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Badhaai Do Movie के बारे में। इस मूवी में मेन किरदार में आप लोगों को नजर आएंगे Rajkummar Rao, Bhumi Pednekar. अब इस मूवी की कहानी की बात करूं तो आपने अगर ट्रेलर देखा तो ट्रेलर में सारी कहानी ही बता दी गई है कि भाई जो Rajkummar Rao है इसके अंदर गे होता है और जो Bhumi Pednekar है इसमें लेस्बियन होती है। इनके ऊपर अपने ही परिवार का इतना ज्यादा दबाव होता है कि शादी करो शादी करो, और अपने परिवार को ये खुल के बता नहीं पाते कि भाई हम किसको पसंद करते हैं। तो बाद में ये अपने ही परिवार के प्रेशर में आकर एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और अपना जीवन जीना शुरू कर देते हैं अपने अपने अकॉर्डिंग। अब इनकी जब शादी हो जाती है तो कैसे इनकी लाइफ में टर्न एंड ट्विस्ट आते हैं, कैसे अपनी लाइफ को जीना चाहते हैं, ये सब चीजें देखने के लिए तो आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। हाँ, इसमें इन चीजों के साथ एक comedy भी डाली गई है, comedy के थ्रू ये सब चीजें दिखाई जाती हैं। एंडिंग क्या होगी, खैर मुझे लगता है कि ये आप लोग आसानी से प्रेडिक्ट कर सकते हो कि इसकी एंडिंग में क्या होने वाला है। जब मैं मूवी देखकर बाहर निकलता हूं तो एक चीज जो मेरे दिमाग में बार-बार हिट हुई मूवी देखने के बाद कि इसमें ये जबरदस्ती दिखाया जाना या बताया जाना कि हमें एक्सेप्ट करो, हमें एक्सेप्ट करो, तो ये जो चीज है ये थोड़ी मुझे अजीब सी लगी कि भाई किसी इंसान की तो अपनी स्वतंत्रता है कि वो किसी को एक्सेप्ट करे या ना करे। फॉर एग्जाम्पल, आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पर्सनली पसंद कर सकते हैं या नहीं पसंद कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है ना। आप प्रधानमंत्री मोदी जी आपके घर पे आके बोले कि नहीं नहीं मुझे तो एक्सेप्ट करो भैया, एक्सेप्ट करो, आप भले उन्हें एक्सेप्ट ना मतलब कि उनको स्वीकार नहीं करते हो, आप उसको पसंद, उनको पसंद नहीं करते हो, तो आप उन, वो आके आपके घर पे बोलेंगे कि नहीं नहीं मुझे तो भैया पसंद करना ही होगा। तो ये चीज एक तरीके से देखा जाए तो वो तो आपकी अपनी व्यक्तिगत चॉइस है, आप चाहें तो करें, ना चाहें तो नहीं करें। तो ये जब मूवी देखकर बाहर निकलता हूं तो कहीं ना कहीं मेरे अंदर ये फीलिंग होती है कि यार जोर जबरदस्ती लोगों पर यह थोपना कि एक्सेप्ट करो, तो ये मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। साथ ही साथ इसमें जैसे मुद्दा उठाया गया है कि लेस्बियन और गे यानी LGBTQ कम्युनिटी का, देखिए एक समाज है किन्नर समाज, एक वीडियो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आप वो देखिए।
माता बी मंजम्मा जोगती, कला लोक नृत्य।
ये जब मैंने देखा तो मुझे बहुत ज्यादा एक गर्व फील हुआ कि मैं इस ऐसे देश से आता हूं, ऐसे कल्चर से बिलोंग करता हूं कि यार वहां पर इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट से हम किन्नर समाज को भी मतलब हाथ जोड़ के उनसे आशीर्वाद लेते हैं और इतने प्यार से इन्होंने आ, मतलब कि जो नजर उतारी है प्रधान राष्ट्र, राष्ट्रपति जी की, तो अंदर से अच्छा लगता है कि हाँ कल्चर से जुड़े हुए हैं, तो ये चीज देखते हैं तो गर्व फील होता है। लेकिन यहाँ पर मूवी में देखो तो मुझे ऐसा फील हुआ मूवी देखकर कि इसमें एक लड़की, भले ही एक लड़की को लड़की को पसंद करती है, अब क्या वो होना चाहिए मेन पर्पस, मतलब कि एक लड़की मतलब कि दो इंसानों का आपस में मिलने का क्या मेन रीजन होना चाहिए? क्या शारीरिक संबंध बनाने है इसलिए मिलना है, या फिर उनके अंदर कोई बॉन्डिंग है, वो एक दूसरे को समझ पा रहे हैं इसलिए उनको मिलना चाहिए? तो यहां पर जो है बॉन्डिंग के ऊपर तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। हाँ भाई एक लड़की है दूसरी लड़की को देखती है, बस भाई आपस में अगले ही पल उनका सेक्सुअल जो अफेयर है, मतलब क्या जो संबंध है, शारीरिक संबंध है, वो बनाना ये शुरू कर देते हैं। सेम एज टू अगर जो Rajkummar Rao वो भी एक लड़के के साथ उन्होंने फर्दनी धोखा खाया तो दूसरा लड़का उनकी लाइफ में आ जाता है। तो ये सब चीजें देखकर लगता है कि सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल ही चीजें इन चीजों के ऊपर आधारित है। मुझे ये फीलिंग हुई ये मूवी देखकर। आपका अपना ओपिनियन अलग हो सकता है। देखिए किन्नर समाज को जैसे मैंने कहा, हम तो बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, जहां दिखते हैं तो हम उनके मतलब हाथ जोड़कर सर झुकाकर उनका आशीर्वाद हम हमने लेना सीखा है भाई। तो मुझे तो कोई भी इन सब चीजों से कोई आपत्ति भी नहीं है और मुझे नहीं लगता कि कोई भारतीय समाज या फिर भारतीय लोग, मुझे मैंने आज तक कभी किसी को ऐसा देखा नहीं कि हाँ गाली देते हुए या फिर इनको मतलब मारते हुए, नहीं भाई ऐसा। और अगर ऐसा कोई करता है ये चीज गलत भी है। देखिए आपकी अपनी स्वतंत्रता है, आप किसी को मानो या ना मानो, आप किसी को स्वीकार करो या ना करो, ये आपकी अपनी चॉइस है, संविधान आपको इतनी आजादी देता है। लेकिन आप किसी को गाली मत दो, किसी के बारे में बुरा भला मत बोलो, किसी को मारो मत, किसी का मजाक मत उड़ाओ। तो ये सब चीजें दायरे में रहनी चाहिए। बाकी आप अपनी इच्छा से करिए जो करना है। और रही LGBTQ कम्युनिटी की बात, देखिए जब सुप्रीम कोर्ट ने मान्यता दे ही रखी है तो ये भले ही किसी के साथ संबंध बनाए, वो अपने कमरे में बनाए, मुझे नहीं लगता कि किसी को इस चीज से आपत्ति होती है। लेकिन इस चीज का भी ध्यान रखना चाहिए कि किसी को स्वीकार करना है या अस्वीकार करना, ये हर एक की अपनी एक इच्छा है। आप जबरदस्ती जाकर उनको ये थोप नहीं सकते हो कि स्वीकार करें। अब जब ये वीडियो बनाने बैठा तो इससे पहले मैंने कुछ वीडियोस के रिव्यू दे, मतलब इस मूवी के रिव्यूज देखे थे, तो वहां पर यह बोला जाता है कि भारतीय समाज को ये मूवी देखनी ही चाहिए। एक रिव्यूअर कहते हैं भाई क्यों देखनी चाहिए, उसकी अपनी इच्छा है, नहीं देखेगा तो नहीं देखेगा, देखेगा तो उसकी इच्छा है वो देखने आ जाएगा, आप जबरदस्ती क्यों बोल रहे हो देखनी ही चाहिए, क्यों भाई? तो जो इसमें मुद्दा है LGBTQ कम्युनिटी का, जो लास्ट में उठाया जाता है कि सरकार जो है वो LGBTQ कम्युनिटी को बच्चा अडॉप्ट भी नहीं करने देती, समाज उनका एक्सेप्ट नहीं करता, तो ये ओवरऑल जो मुद्दा उठाने की कोशिश की गई है, तो मुझे इसमें कहीं से भी कोई सीरियसनेस नजर नहीं आती है, कोई कंस्ट्रक्टिव बात इसके अंदर नजर नहीं आती है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी इंसान इनको कुछ कहता होगा भाई आप किसके साथ संबंध बना रहे हो तो जाकर उनको मतलब मना करो कि आप लड़का हो लड़के के साथ नहीं, भाई बनाओ एक कमरे में किसने रोका है, एक लड़की है उधर दूसरी लड़की के साथ संबंध बनाना चाहती है, बनाओ एक कमरे में किसने रोका है, कोई नहीं रोकने वाला है, कोई नहीं देखने वाला है। यार लोगों को अपनी लाइफ से फुर्सत नहीं है, वो दूसरी की लाइफ में कहां से इंटरफेयर करते फिरेंगे। तो ये जो मुद्दा उठाया गया तो मुझे थोड़ा बहुत ये सीरियस कम लगा है कहीं पर भी इसमें, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा इसमें थॉट, इसमें सोच विचार कर इसमें रखा गया है, तो मुझे इसमें कमी लगी है। बाकी comedy की वजह से मूवी मुझे अच्छी लगी, जिसमें इसमें हंसी मजाक आता है, वहाँ पर हंसी भी आती है। परफॉर्मेंस के मामले में मुझे अच्छी लगी, Rajkummar Rao की परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी पसंद आई है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को comedy और परफॉर्मेंस के वे पे मैं इसको देना चाहूंगा three out of ten star. अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो आपकी इच्छा है, comedy थोड़ी बहुत है बट ज़्यादा इसमें मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।